हेलो दोस्तों, मैं हूं Harshdhawan export experts global की तरफ से। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारी सीरीज चल रही है लर्न import export business की। तो जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए और शुरू से लेकर एंड तक सीरीज देखिए ताकि आप import export business सीख सकें। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में टाइप करके हमसे पूछिए। जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में बात की कि मर्चेंट exporter के बारे में, हम exporter बनना चाहते हैं। अब exporter बनने के लिए हमें एक firm तो ओपन करनी पड़ेगी। अब हमें कौन सी firm ओपन करनी चाहिए? यार एक बात बताओ, अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग firm होती है। जैसे सपोज करो अगर मैं अकेला हूं तो अलग firm है, अगर मेरे साथ काम करने वाले लोग हैं तो अलग firm है, मेरे पास कुछ कोई ग्रुप है काम करने के लिए तो अलग firm है, अगर मेरे साथ बहुत बड़े इन्वेस्टर है तो अलग firm है। तो सबसे पहले अगर आप import export business शुरू करने जा रहे हैं, यार मैं कहता हूं अगर डोमेस्टिक ट्रेड भी शुरू करने जा रहे हैं, मुझे इंडिया में काम करना है, मुझे लोकल काम करना है, तब भी मुझे ये चीज़ें सोचनी पड़ेगी। ये एक बात बताओ, आप एक बिजनेस करना चाहते हो, क्या ये चाहते हो जीवन भर एक छोटे स्केल पे ही रहे, एक स्मॉल स्केल पे ही रहे? तो आपको ये भी पहले सोचना पड़ेगा कि अगर मैं एक बिजनेस करना चाह रहा हूं, कल को वो लार्ज स्केल में पहुंचेगा तो मुझे क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। अगर मैं बात करूं फर्म्स की, कितनी तरीके की फर्म्स होती हैं, क्या आप लोगों को पता है? पहले तो ये जानिए, ये समझ लीजिए कितनी तरीके की फर्म्स होती है, उसके बाद firm में एंटर हुई है। क्योंकि लोग क्या करते हैं इमोशनली, सपोज करिए मैं अकेला हूं, मैंने सोल प्रोप्राइटर firm खोल ली क्योंकि वो अकेला बंदा खोल सकता है। उसके बाद मेरे साथ कोई जुड़ा तो मैंने वो firm बंद कर दी, मैंने पार्टनरशिप firm ओपन कर ली। उसके बाद पार्टनरशिप में मेरी बात बनी नहीं, किसी भी वजह से डिस्प्यूट हो गया तो मैंने फिर firm बंद कर दी और फिर मैं सोल प्रोप्राइटर पे आ गया। तो अगर मैं ऐसे ही फुटबॉल की तरह घूमता रहूंगा तो मैं बिजनेस कैसे करूंगा, import export business कैसे करेंगे? और import export business करना है तो आपको एक स्टेबिलिटी चाहिए। क्यों? बायर के सामने आपकी और आपकी एक firm की एक गुडविल है। बार बार firm चेंज करते रहेंगे तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी। हाँ, मैं मान सकता हूं लाइफ है, प्रॉब्लम आ भी सकती है, किसी से बात नहीं भी बनी तब चेंज हो सकती है, लेकिन एक बार दो बार, हर बार नहीं। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कितने टाइप की firm है, और ये भी आगे हम बात करेंगे कि किस firm का क्या फायदा है और किस firm का क्या नुकसान है। जैसे अब हमारे पास firm है सोल प्रोप्राइटर, वो किस काम आती है भाई? सोल प्रोप्राइटर अगर आप अकेले बिजनेस करना चाहते हो, अकेले काम शुरू करना चाहते हो, कम से कम इन्वेस्टमेंट में शुरू करना चाहते हो, तो ये firm आपके लिए बहुत अच्छी है। अगर आपके पास लोग हैं, कोई यार दोस्त है, कोई भाई है, कोई रिश्तेदार है, फादर मदर कोई भी है, तो आप पार्टनरशिप firm भी खोल सकते हो। पार्टनरशिप firm में क्या फायदा होता है भाई? एक सपोर्टिव हैंड भी मिल जाता है, हेल्पिंग हैंड भी मिल जाता है आपको, कोई साथ भी मिल जाएगा और फंड्स भी आ जाते हैं।
तो पार्टनरशिप भी firm खोल सकते हो। इसी के साथ एक LLP limited liability partnership होती है, तो वो भी आप ओपन कर सकते हो। अगर मैं बात करूं नहीं मुझे नेक्स्ट लेवल पे जाना है और अच्छे लेवल पे जाना है, मुझे बड़ी firm खोलनी है, तो पहले ये भी देखना पड़ेगा कि आपका बजट कितना है। अब अगर आप कहते हो नहीं जी मुझे बड़ी firm खोलनी है लेकिन मैं अकेला हूं, तो वन पर्सन कंपनी OPC जिसे बोला जाता है, आप वो ओपन कर सकते हो। अगर आपके साथ सपोज करो लोग काम करने को तैयार है, फाइनेंशियली आप स्ट्रांग हो, तो आप प्राइवेट लिमिटेड भी ओपन कर सकते हो। ऐसा नहीं है, बहुत से लोगों का एक मिथ होता है, सर मैं एक बिगिनर हूं, क्या मैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ओपन कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकते हो यार, एक बिगिनर भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ओपन कर सकता है। लेकिन सवाल ये होता है क्या आपके साथ कितने लोग हैं, कितने लोग काम करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट कितनी है। आमतौर पर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बड़े विजन को देख के ओपन की जाती है। चाहे भले यार आज मेरे पास पैसा कम है, लेकिन मैं चाहता हूं पैसा कमाना, मैं चाहता हूं करोड़ों कमाना, मैं चाहता हूं सक्सेसफुल होना। तो अगर आपका विजन है और आप बार बार कंपनी चेंज नहीं करना चाहते तो प्राइवेट लिमिटेड। लेकिन उसमें क्या होगा, खर्चे ज्यादा होंगे, कंप्लायंसेस ज्यादा होगी, टैक्सेस की मारामारी बहुत होती है। तो ये चीजें सारी कंसिडर करिए। डिटेल्स में आगे मैं आने वाले वीडियोस में आपको बताऊंगा। और इसके बाद अगर नेक्स्ट लेवल है, ऊपर वाला करे आप जल्दी से जल्दी उस नेक्स्ट लेवल तक पहुंचिए। लेकिन जब तक रास्ता पता नहीं होगा तब तक यार पहुंचोगे कैसे? बिना रास्ते के कहीं भी गाड़ी ले जाओगे तो क्या होगा, भटकोगे। तो रास्ता क्या है? रास्ता सोल प्रोप्राइटर से होता हुआ प्राइवेट लिमिटेड होता हुआ अब लिमिटेड की तरफ गया। अब लिमिटेड क्या है? लिमिटेड firm वो जिसके आप शेयर खरीदते हो। अंबानी, अडानी, टाटा, ये क्या है? जितनी भी है लिमिटेड फर्म्स है, जिनके शेयर्स जो है आपको स्टॉक मार्केट में मिलेंगे। तो क्या आप नहीं चाहते कि मेरा भी शेयर स्टॉक मार्केट में हो? पेटीएम ने शुरू किया, उसने आईपीओ अपना लाना शुरू कर दिया। जोमैटो का ऑलरेडी आईपीओ आ चुका है। तो आप खुद सोचो, आप ऐसी बड़ी firm बनना चाहते हो तो लिमिटेड की तरफ फोकस करो। दोस्तों हमारे साथ प्रॉब्लम यह है, हमें ये नॉलेज बिल्कुल नहीं है। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं, प्रैक्टिकली अगर import export business सीखना है तो एक्सपोर्ट Experts Global तो आपको आना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको सीखना है। और नहीं सीखेंगे तो फिर लॉस के चांसेस है। आप कोई भी काम करो यार, एक गाड़ी भी चला रहे हो, बिना सीखे मैं आपको चाबी दे दूं तो क्या होगा, एक्सीडेंट ही होगा। ऐसे ही import export business एक ऐसा बिजनेस है जो अगर बिना सीखे करेंगे तो सिर्फ लॉस ही होगा। तो ये ध्यान में रखिए। अब आप कहते हो सर मेरा इतना बजट नहीं है, मैं स्मॉल स्केल से स्टार्ट करना चाहता हूं, तो यार अगर अकेले आदमी हो, मिनिमम इन्वेस्टमेंट है तो सोल प्रोप्राइटर ओपन कर लो। अब आप कहेंगे सर इसमें डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगेंगे? यार कुछ खास डॉक्यूमेंट्स नहीं लगते, आपको बस एक PAN कार्ड चाहिए, जीएसटी नंबर आपका आएगा, और उसके बाद आपको current account खोलना है, और उसके बाद IEC code, जिसका मतलब होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड, जिसे हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस भी बोलते हैं, वो लीजिए और अपनी firm स्टार्ट कर दीजिए। मुश्किल है?
अगर मुश्किल लग रहा है तो कोई टेंशन मत लो। फर्म ओपन अगर आपको करानी है तो मैं एक नंबर बता रहा हूं, 9319001248, कॉल करो, फर्म ओपन करा लो। वो आपको बताएंगे क्या क्या फॉर्मेलिटीज है, कैसे ओपन होती है, आपकी चॉइस है, आप ओपन करा लो। तो घर बैठ के ओपन होती है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। घर बैठ के सारा काम आज की डेट में ऑनलाइन है। यार इस ऑनलाइन एरा का फायदा तो उठाओ, कहीं धक्के नहीं खाने, सिर्फ सर्विसेज है, कुछ भी नहीं है। घर बैठ के डॉक्यूमेंट्स दो और घर बैठे बैठे फर्म तैयार, और क्या चाहिए भाई। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपके कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, मैं लगातार आपके सवालों का जवाब देता रहूंगा। आगे की सीरीज देखना बिल्कुल ना भूलिए, क्योंकि अगर import export business सीखना है तो एक्सपोर्ट एक्सपर्ट्स तो आना पड़ेगा। जय हिंद।